नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Dhakad Online Study में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम राज्य स्तरीय प्रतिभा खोज परीक्षा 2020 का पेपर, जो कक्षा 12 के लिए सभी विद्यार्थियों के लिए गणित, विज्ञान, वाणिज्य और कला वर्ग के विद्यार्थियों के लिए जो कॉमन STSE का जो पेपर हुआ था भाषा योग्यता परीक्षा का LCT कोड का, उसका सॉल्यूशन हम इस वीडियो के अंदर लेके आए हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। तो दोस्तों, इसके अंदर आपके दो सब्जेक्ट दिए गए हैं, हिंदी और अंग्रेजी। आज इस वीडियो में हम केवल हिंदी भाषा का पेपर सॉल्व करवाएंगे, दूसरे वीडियो में हम आपको अंग्रेजी भाषा का पेपर भी सॉल्व करवा के जल्दी उपलब्ध करवाएंगे। तो पहला जो क्वेश्चन है भाषा योग्यता परीक्षा का, निम्नलिखित वर्णों में संयुक्ताक्षर नहीं है। आपको ऐसा वर्ण बताना है जिसके अंदर संयुक्ताक्षर नहीं है। तो हम जानते हैं दोस्तों, स्र, श और ज्ञ, ये जो तीनों शब्द हैं ये दो अक्षरों या दो वर्णों से मिलकर बनते हैं और ल जो वर्ण है वो संयुक्ताक्षर नहीं है, केवल ल एक सिंगल वर्ण है। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ एवं ह वर्णों का उच्चारण स्थान है। तो इनका उच्चारण स्थान होगा कंठ। अ और ह वर्ण का जो उच्चारण स्थान है वो आपके कंठ होगा। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में तद्भव शब्द हैं। तो कांटा जो है वो तद्भव शब्द है, बाकी सारे जो शब्द हैं वो आपके तत्सम शब्द है और कांटा तद्भव शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित संज्ञाओं में भाववाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है। आपको बताना है कौन सा जो शब्द है वो भाववाचक संज्ञा का नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ईश्वर। ईश्वर जो है वो भाववाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। तो संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण जिसे, जिसका, ऑप्शन नंबर टू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? तो विशेषण चार प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें समानाधिकरण समुच्चय बोधक अवयव प्रयुक्त हुआ है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर टू, व्यक्ति और समाज एक दूसरे के पूरक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित पुल्लिंग शब्दों में किसमें आनी प्रत्यय लगाकर स्त्रीलिंग का रूप बनाया गया है? तो यहाँ पर सेठानी के अंदर स्त्रीलिंग का रूप बनाया गया है क्योंकि सेठ के साथ आनी प्रत्यय लगाने पर सेठानी बनता है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में अपादान कारक का सही प्रयोग हुआ है? अपादान कारक में वस्तु एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग होती है, तो इसके अंदर मैंने गिलास से पानी पिया, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन टेन नंबर, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में भूतकाल का प्रयोग नहीं हुआ है? किस वाक्य में भूतकाल का प्रयोग नहीं हुआ है? तो तुम यह पाठ पढ़ो, यह वर्तमान काल का वाक्य है, इसमें भूतकाल का प्रयोग नहीं हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, आमरण सामासिक पद में समास है। तो आमरण मतलब मरते वक्त तक, तो इसके अंदर अव्ययी भाव समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस समास में पहला पद गौण व दूसरा पद प्रधान होता है, इसमें कारक के विभक्ति चिन्हों का लोप होता है। तो कारक के विभक्ति चिन्हों का लोप तत्पुरुष समास में होता है। ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप बीती सामासिक पद का सही समास विग्रह है। तो आप बीती का सही सामासिक विग्रह आप पर बीती है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित शब्दों में उपसर्ग रहित शब्द हैं। तो उपसर्ग रहित शब्द जो है वो है ऑप्शन नंबर थ्री गर्वित। गर्वित जो है ऑप्शन रहित उपसर्ग रहित शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर, पल्लवित शब्द में प्रत्यय हैं। तो पल्लवित शब्द में जो प्रत्यय हैं वो है ऑप्शन नंबर टू इत प्रत्यय। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अक्षी शब्द का सही पर्याय नहीं है। तो अक्षी शब्द जो है चक्षु, नेत्र, द्रग, ये जो सारे हैं ये अक्षी शब्द के पर्यायवाची शब्द है, लेकिन सोम जो है इसका पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शब्द समूह एक ही शब्द का पर्याय है? तो इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है ये सारे तनय, आत्मा, सूत, ये सब बेटे के पर्यायवाची शब्द हैं। तो ये एक समूह का शब्द पर्याय है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन, विमुख शब्द का सही विलोम शब्द है। तो विमुख शब्द का सही विलोम शब्द उन्मुख है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन नंबर, आदि और आदि श्रुति सम भिन्नात्मक शब्दों का सही अर्थ वाला युग्म है। तो फर्स्ट वाले आदि का मतलब होता है प्रारंभ और दूसरे वाले आदि का मतलब होता है व्यसनी आदत। तो नाइनटीन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुशाग्र बुद्धि शब्द के लिए सही वाक्य है। तो कुशाग्र बुद्धि का मतलब होता है तेज बुद्धि वाला। Next question, question number twenty one, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द हैं। तो वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द रचयिता है। रचयिता जो है वो शुद्ध शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य हैं। तो इसके अंदर अशुद्ध वाक्य ऑप्शन नंबर टू, वह आम को खा रहा है, ये जो वाक्य है ये अशुद्ध है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, हृदय के उत्साह में कमी होना अर्थ को प्रकट करने वाला मुहावरा है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जी छोटा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ही थैली के चट्टे बट्टे लोकोक्ति का सही अर्थ है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा समान दुर्गुण वाले एकाधिक व्यक्ति। ट्वेंटी फोर का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव नंबर, निम्नलिखित वाक्यों में कृतवाच्य का उदाहरण है। तो कृतवाच्य का उदाहरण मैं पुस्तक पढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो वाक्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है? तो इसके अंदर दिल्ली चलो के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हो उद्धरण चिन्ह का प्रयोग हुआ है। इस प्रकार से जो चिन्ह लग रहे हैं उनको उद्धरण चिन्ह कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्मरण चिन्ह को अन्य दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो विस्मरण चिन्ह को हंस पद के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अत्युत्तम शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अति प्लस उत्तम। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, उत प्लस लास संधि विच्छेद का संधि शब्द होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट उल्लास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमस्ते शब्द में संधि का प्रकार है। तो नमस्ते शब्द में विसर्ग संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दत्तक शब्द का सही अर्थ है जिस पुत्र को गोद लिया हो। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है थर्टी टू, क्रिया के आधार पर वाक्य का प्रकार नहीं है। तो क्रिया के आधार पर संयुक्त वाक्य जो है वाक्य का प्रकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में वर्तनी संबंधी अशुद्धि है? तो वर्तनी संबंधी जो अशुद्धि है वाक्य नंबर तीन में शिक्षा से भविष्य उज्जवल होता है, यहाँ पर उज्जवल का जो शब्द है वो गलत है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर, अजो तरियोन ही रयो श्रुति सेयत इकंग नाक बास बेसरी लहो बसी मुकुतन के संग। उपयुक्त काव्य पंक्तियों में निहित अलंकार है। तो इसके अंदर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट श्लेष अलंकार, क्योंकि यहाँ पर नाक बांस बेसरी के अलग अलग अर्थ निकल रहे हैं तो इसमें श्लेष अलंकार होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ही शब्द में दो या दो से अधिक बार भिन्न भिन्न अर्थों में प्रयुक्त होता है तब वह अलंकार होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यमक अलंकार। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भिन्न अर्थ को प्रकट करने वाला शब्द है। तो आपका जो है भिन्न अर्थ को प्रकट करने वाला शब्द है, क्योंकि बाकी तीनों तो पत्थर के पर्यायवाची शब्द हैं, लेकिन आपका अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्य पंक्तियों में से किसमें अनुप्रास अलंकार है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट, तरनी तनुजा तट तमाल बरुआ तरुवर बहु छाय। इसके अंदर त वर्ण की बार बार आवृत्ति हो रही है, अतः इसके अंदर अनुप्रास अलंकार होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर, गुणवाचक तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है। तो गुणवाचक तद्धित प्रत्यय का उदाहरण देवरानी है। इसके अंदर दोस्तों इन तीनों के अंदर गुणवाचक तद्धित प्रत्यय के उदाहरण हैं, जबकि यहाँ क्वेश्चन में उदाहरण नहीं है होना चाहिए, तो यहाँ पर उदाहरण नहीं है के अंदर देवरानी आएगा। इस क्वेश्चन में थोड़ी मिस्टेक हो सकती है दोस्तों, ये क्वेश्चन गलत टाइप हुआ है, यहाँ तद्धित प्रत्यय का उदाहरण नहीं है होगा और उसका आंसर होगा देवरानी। देवरानी जो है वो गुणवाचक तद्धित प्रत्यय का उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन नंबर, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द में प्रत्यय नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, तेली शब्द में प्रत्यय नहीं है। लास्ट क्वेश्चन है, विशाल भारत रिपोर्ताज की किसकी रचना है? तो ये रागे राघव की रचना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों ये था आपके STSE का कॉमन, जो STSE के कॉमन पेपर जो आपके लैंग्वेज का था और हिंदी सब्जेक्ट इसके अंदर है। दोस्तों 40 क्वेश्चन हिंदी के और 40 क्वेश्चन जो इंग्लिश के हैं वो आपको दूसरे वीडियो के अंदर अवेलेबल हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।